हेलो रमेश बाबू, मैं साधना बोल रही हूँ। राधा बहुत बीमार है। यहाँ के डॉक्टर को दिखाया तो उन्होंने कहा कि शहर में किसी बड़े डॉक्टर को दिखाओ, इस सरकारी अस्पताल में उतनी सुविधाएँ नहीं है। आप क्या कहते हैं बाबू? दूसरी तरफ से रमेश ने कहा, भाभी ये भी कोई पूछने की बात है, कल राधा को लेकर यहाँ आ जाइए, बच्ची का सही समय पर इलाज जरूरी है। मैं बबीता को भी इस बारे में बता दूंगा, अभी वो बच्चों के साथ मार्केट गई है। धन्यवाद रमेश बाबू। भाभी आप ये धन्यवाद कहकर पराया मत बनाइए, जल्दी आ जाइए, रमेश ने कहा और फोन रख दिया। अब बबीता को समझाना रमेश के लिए चुनौतीपूर्ण था, क्योंकि वो जानता था कि बबीता ने सिर्फ और सिर्फ साधना भाभी का अपमान ही किया है। आज भी वो दिन याद है जब बबीता ने पहले ही दिन साधना भाभी को नौकरानी कहकर संबोधित किया था। वो तो भाभी का बड़प्पन था जो उन्होंने बबीता की बातों का बुरा नहीं माना। आज भी वो भाभी को पसंद नहीं करती है। बबीता लोगों को उनके कपड़े, तौर तरीके, रहन सहन के हिसाब से ही उनका आकलन करती है, न कि उसके व्यवहार से। अभी इसी सोच में डूबा था तभी बबीता और बच्चे मार्केट से वापस आ गए। बच्चों ने रमेश से लिपट कर कहा, पापा आज हमने बहुत मजे किए, मॉम ने हमारे लिए बहुत सारे कपड़े खरीदे और हमने आइसक्रीम खाया और लस्सी भी पिया। तभी बबीता ने कहा, चलो अब जाओ पहले हैंड वॉश करके कपड़े चेंज कर लो। बबीता सुनो जरा, रमेश ने पुकारा। हाँ बोलो क्या है? जरा पहले फ्रेश होकर आओ फिर बताता हूँ, रमेश सोचते हुए कहा। कुछ देर बाद बबीता आई तो रमेश ने कहा, बबीता साधना भाभी का फोन आया था, राधा बहुत बीमार है। रमेश की बा, की बात बीच में काटते हुए बबीता बोली, तब तो वो पैसे मांग रही होगी, भेज दो पैसे। इस पर रमेश ने गुस्से से कहा, तुम हमेशा उन्हें गलत समझती हो, उन्होंने पैसे नहीं मांगे, डॉक्टर ने बच्ची को बड़े अस्पताल में इलाज कराने के लिए कहा है। अच्छा अब समझी, वो यहाँ आएंगी इसलिए इतना घुमा फिरा कर बातें कर रहे थे। हाँ और मैं चाहता हूँ कि तुम उनके साथ अच्छे से पेश आओ, समझी। बबीता बिना कुछ बोले वहां से चली गई और बच्चे के कमरे में जाकर सो गई। दूसरे दिन साधना राधा को लेकर शहर आई। रमेश उसे रेलवे स्टेशन से घर ले आया। बबीता ने उन्हें देखकर खुश होने का दिखावा किया। तभी साधना ने पूछा, बच्चों बच्चे कहाँ हैं, दिखाई नहीं दे रहे हैं? बच्चे स्कूल गए हैं, बबीता ने बताया। बबीता ने उन्हें स्टोर रूम में ठहरा दिया। रमेश ने कहा, भाभी मैं आज डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ले लूंगा। इतना कहकर वह ऑफिस के लिए निकल गया। शाम को रमेश बच्चों को लेकर आया। साधना भाभी को देख आदि ने कहा, ये मेड सोफे पर क्यों बैठी है? रमेश ने आदि को डांटते हुए कहा, ये तुम्हारी बड़ी माँ है। तभी आगे बढ़कर बबीता ने कहा, बुरा मत मानिएगा भाभी, शायद इसने आपके कपड़े को देखकर ऐसा कहा। साधना भाभी झेप गई, लेकिन बबीता मन ही मन बहुत खुश हुई। परिस्थिति को सामान सामान्य बनाते हुए रमेश ने कहा, बेटा किसी इंसान का आकलन उनके कपड़ों से नहीं होता बल्कि उनके व्यवहार से होता है। चलो दोनों बड़ी माँ को नमस्ते करो। बच दोनों बच्चे ने उनके पैर छुए। साधना भाभी ने उन्हें खूब आशीर्वाद दिया और अपने कमरे में एक पोटली लेकर आई जिसमें नमकीन और खजूर था। उन्होंने बच्चे को दिया। रमेश ने कहा, भाभी आज भी आपको मेरी पसंद का ख्याल है, इसे मुझे दे दीजिए, बच्चों को शायद ये पसंद न आए, ये पिज़्ज़ा और नूडल्स खाने वाले बच्चे हैं। तभी नेहा ने एक खजूर लेकर खा लिया और उसने कहा, पापा ये तो बहुत टेस्टी है, मम्मा आप खजूर क्यों नहीं बनाती? बबीता मन ही मन आग बबूला हो गई। दूसरे दिन रमेश राधा को लेकर अस्पताल पहुंची। वहां उनका इलाज हुआ और कुछ ही दिन में राधा अच्छी हो गई। इधर बच्चे अपनी बड़ी माँ और राधा बहन राधा से घुल मिल गए। दूसरे दिन साधना भाभी जाने वाली थी तो उन्होंने बबीता से कहा, तुम्हारा बहुत धन्यवाद बहू, तुमने हमारी इतनी मदद की। बच्चे तो रोने लगे, बड़ी माँ को पकड़कर आदि कहने लगा, अभी मत जाइए और नेहा राधा दीदी के लिए रोने लगी।